Okay guys, today we are going to start chapter 7 coordinate geometry. तो Coordinate Geometry का मतलब क्या है? कोऑर्डिनेट बनता है एक्स एक्सेस से एंड वाई एक्सेस से। ये मेरा वाई एक्सेस है, ये मेरा एक्स एक्सेस है। तो x coordinate and y coordinate, इसके ऊपर जो स्टडी होती है उसे अपन कहते हैं Coordinate Geometry. एक्स एक्सेस को जनरली एब्सिसा भी कहा जाता है और वाई एक्सेस को जनरली ऑर्डिनेट भी कहा जाता है। तो आप एक्स एक्सेस को एक्स कोऑर्डिनेट या एब्सिसा बोल सकते हैं एंड वाई कोऑर्डिनेट को वाई कोऑर्डिनेट या फिर ऑर्डिनेट बोल सकते हैं। अब आते हैं डिस्टेंस फार्मूला पे। डिस्टेंस फार्मूला क्या है? डिस्टेंस फार्मूला अपने को दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकाल के देता है। कैसे निकाल के देता है वो देखिए, वो समझिए। Point P and point Q मेरे दो पॉइंट्स हैं। पॉइंट P है मेरा x one y one, point two है मेरा एक्स टू वाई टू। इन दो पॉइंट्स के बीच में मुझे डिस्टेंस निकालना है, तो देखिए कैसे निकालेंगे। एक्स वन वाई वन का मतलब क्या है? एक्स वन वाई वन का मतलब है एक्स कोऑर्डिनेट पे मैंने एक्स वन ट्रेवल किया, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक एक्स वन हो गया। वाई वन यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो वाई वन है, ये एक्स वन है। अब एक्स टू वाई टू का मतलब क्या है? यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जो डिस्टेंस है ये एक्स टू है और ये पूरा डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाई टू है। किसी भी पॉइंट पे रीच करने के लिए अपने को कुछ एक्स एक्सेस पे ट्रैवल करना पड़ता है और कुछ वाई एक्सेस पे ट्रैवल करना पड़ता है। जितना अपन ने एक्स एक्सेस पे ट्रैवल किया वो एक्स कोऑर्डिनेट होता है, जितना अपन ने वाई एक्सेस पे ट्रैवल किया वो वाई कोऑर्डिनेट होता है, और वही एड्रेस होता है उस पॉइंट का। तो अगर P का एड्रेस, ये मेरा पॉइंट P है, इसका address x one y one है, इसका मतलब है मैंने एक्स एक्सेस पे एक्स वन ट्रैवल किया है, वाई एक्सेस पे वाई वन ट्रैवल किया है। क्यू पॉइंट का एड्रेस है एक्स टू वाई टू, इसका मतलब मैंने एक्स एक्सेस पे एक्स टू ट्रैवल किया है एंड वाई एक्सेस पे वाई टू ट्रैवल किया है। अब एक चीज़ देखिए, x two minus x one अगर मैं करता हूँ तो मेरे पास ये डिस्टेंस आएगा आर एस, ठीक है। ये पूरे एक्स टू में से अगर मैं एक्स वन हटा दूँ तो ये वाला पोर्शन ही तो बचेगा यहाँ से लेके यहाँ तक। उसी तरीके से अगर मैं वाई टू में से वाई वन हटा दूँ तो मेरे पास जो पोर्शन बचेगा वो ये पोर्शन बचेगा Q T, am I right. तो इस हिसाब से अगर ये मेरा x two minus x one है और ये मेरा y two minus y one है, ये x two minus x one है तो यहाँ पे ये भी x two minus x one होगा, P T, R S and P T दोनों की लेंथ इक्वल होगी। तो अब देखिए ये जो ट्रायंगल है पी क्यू टी, इसमें मेरे पास दो साइड्स हैं, ये y two minus y one है। अब पी क्यू टी ट्रायंगल के अंदर आप देखेंगे पी टी मेरा x two minus x one है और क्यू टी मेरा y two minus y one है। इसमें अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करता हूँ तो देखिए पी क्यू का स्क्वायर, क्योंकि हाइपोटेनस पी क्यू है, equals to P T square plus Q T square होगा। पी टी स्क्वायर की वैल्यू होगी X two minus X one का स्क्वायर, क्योंकि पी टी की वैल्यू है X two minus X one. Q T square की वैल्यू होगी Y two minus Y one का स्क्वायर, क्यों? क्योंकि क्यू टी की वैल्यू है Y two minus Y one. अब क्योंकि पी क्यू का स्क्वायर था तो स्क्वायर रूट लेंगे दोनों तरफ, तो पी क्यू का स्क्वायर तो पी क्यू बन जाएगा और इधर ये स्क्वायर रूट लग जाएगा। तो ये जो फॉर्मूला है ये है मेरा डिस्टेंस फॉर्मूला। इससे मुझे किस चीज़ की वैल्यू मिल रही है? पी क्यू की वैल्यू मिल रही है। और पी क्यू क्या है मेरा? Point P and point Q के बीच का डिस्टेंस। तो अब आगे से अपन इसको एज ए फॉर्मूला यूज़ किया करेंगे और इस फॉर्मूले को क्या बोलते हैं? इस फॉर्मूले को बोलते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला। ये दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस निकालने के काम आता है, इसलिए distance formula. X one Y one P के कोऑर्डिनेट्स हैं, X two Y two Q के कोऑर्डिनेट्स हैं। और अब अगर थोड़ा बहुत समझ में आ गया है तो बाकी का जब एग्जाम्पल्स और क्वेश्चंस करेंगे तो और समझ में आ जाएगा। ओके, पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर वन। देखिए, do the points, मेरे को तीन पॉइंट्स दे रखे हैं। फर्स्ट पॉइंट ये है, सेकंड पॉइंट ये है, थर्ड पॉइंट ये है। फॉर्म ए ट्रायंगल, क्या इन तीनों पॉइंट को अगर मैं ज्वाइन करता हूँ तो क्या कोई ट्रायंगल बनेगा? दूसरा, if so name the type of triangle form, अगर बनेगा तो किस टाइप का ट्रायंगल बनेगा वो मुझे बताना है। तो देखिए, ट्रायंगल बनेगा या नहीं बनेगा ये कैसे डिसाइड होगा? कोई भी ट्रायंगल का रूल होता है, उसमें मैं किसी भी दो साइड का सम करूं वो हमेशा थर्ड साइड से बड़ा होता ही होता है। अगर ट्रायंगल में मैं दो सबसे छोटी साइड पिक करता हूँ, उनका सम करता हूँ, तो वो जो सम है वो थर्ड साइड से बड़ा होगा ही होगा। और अगर बाई चांस ऐसा नहीं होता है तो वो ट्रायंगल फॉर्म नहीं हो सकता है। ये किसी भी ट्रायंगल के फॉर्म होने का रूल होता है। तो साइड का सम, तो मुझे साइड की लेंथ चाहिए होगी। अब साइड की लेंथ कैसे आएगी? मुझे तीन पॉइंट्स दे रखे हैं ट्रायंगल के। Let's suppose ये पी क्यू आर पॉइंट्स हैं मेरे ट्रायंगल पे। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले पी क्यू डिस्टेंस निकालूंगा। तो देखिए, पी क्यू डिस्टेंस निकालने के लिए मैं डिस्टेंस फॉर्मूला लगाऊंगा। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता था? X two minus X one इसका होल स्क्वायर, यानी एक्स पार्ट से एक्स पार्ट सब्ट्रैक्ट होता था। देखिए यहाँ पे एक्स पार्ट ये है, यहाँ पे एक्स पार्ट ये है, तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों को एक दूसरे से सब्ट्रैक्ट करूँगा, यानी थ्री माइनस माइनस टू करूँगा, तो ये मुझे देगा थ्री प्लस टू। तो यहाँ पे देखिए थ्री प्लस टू आ गया। अब वाई पार्ट से वाई पार्ट सब्ट्रैक्ट करूँगा, यानी टू माइनस माइनस थ्री, तो ये मुझे देगा टू प्लस थ्री। तो देखिए यहाँ पे टू प्लस थ्री आ गया, और इनका स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर, यानी X two minus X one plus Y two minus Y one, इसका स्क्वायर और इस पूरे कंप्लीट का अंडर रूट। अब कई बार बच्चों में कंफ्यूजन ये होता है कि एक्स टू किसको माने, एक्स वन किसको माने।
आप थ्री माइनस माइनस टू कीजिए या फिर माइनस टू माइनस थ्री कीजिए, ठीक है, आपके सॉल्यूशन में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि देखिए माइनस टू माइनस थ्री ये मुझे देगा माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर होगा, यहाँ पे three plus two five, five का स्क्वायर होगा, तो माइनस फाइव का स्क्वायर निकालिए या फाइव का स्क्वायर निकालिए, आंसर तो ट्वेंटी फाइव ही आना है, ठीक है। तो किसी को भी एक्स वन और किसी को भी एक्स टू मानिए, किसी में से कोई सा भी सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। क्यों? क्योंकि अगर नेगेटिव क्वांटिटी आएगी तो स्क्वायर होके वैसे भी पॉजिटिव हो जानी है, तो ये जो कॉमन कन्फ्यूजन है ये भी दूर हो गया। तो वो इसको सॉल्व कीजिए, देखिए फाइव स्क्वायर फाइव स्क्वायर, तो twenty five twenty five twenty five plus twenty five होता है फिफ्टी, तो ये आया मेरे पास अंडर रूट फिफ्टी। ये है मेरी पी क्यू की लेंथ। अब मैं क्यू आर की लेंथ निकाल रहा हूँ, तो क्यू आर की लेंथ के लिए देखिए अगेन एक्स पार्ट से एक्स पार्ट सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी टू माइनस माइनस टू, तो ये मुझे देगा टू प्लस टू यानी फोर, तो यहाँ पे देखिए माइनस फोर, माइनस फोर क्यों आया है? क्योंकि इसने, मैंने क्या किया टू माइनस माइनस टू किया है, इसने क्या किया माइनस टू माइनस टू, यानी इस वाले पार्ट में से ये वाला पार्ट सब्ट्रैक्ट किया है, तो ये देगा माइनस फोर। अब देखिए माइनस फोर का स्क्वायर करूँ या फोर का स्क्वायर करूँ, मिलना तो मुझे सिक्सटीन ही है। अब आगे देखिए three minus minus three, three minus minus three, ये मुझे देगा थ्री प्लस थ्री, जो कि मुझे मिलेगा सिक्स, यानी सिक्स का स्क्वायर। यहाँ पे माइनस सिक्स आया है, क्यों? क्योंकि इसने क्या किया माइनस थ्री माइनस थ्री, इस वाले में से ये वाला सब्ट्रैक्ट किया है, मैंने इस वाले में से वो वाला सब्ट्रैक्ट किया था, तो ये माइनस थ्री माइनस थ्री मुझे देगा माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स का स्क्वायर करूँ तो भी थर्टी सिक्स आएगा, सिक्स का स्क्वायर करूँ तो भी थर्टी सिक्स आएगा, एम आई राइट? तो इस तरह से मैंने ये वाला डिस्टेंस भी निकाला, देखिए फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्स का square thirty six, thirty six plus sixteen fifty two, तो ये हो गया अंडर रूट फिफ्टी टू। अब लास्ट पी आर, तो देखिए पी का एक्स पार्ट ये है, आर का एक्स पार्ट ये है, तो थ्री माइनस टू, तो देखिए थ्री माइनस टू, फिर यहाँ पे टू माइनस थ्री, तो देखिए टू माइनस थ्री, तो देखिए three minus two one, two minus three minus one, तो वन का स्क्वायर वन, माइनस वन का स्क्वायर भी वन, तो वन प्लस वन टू, तो ये हो गया अंडर रूट टू। तो इस तरह से मैंने P Q, Q R and P R तीनों लेंथ निकाल ली। अब मुझे देखना है कि क्या पी क्यू आर ट्रायंगल बनाएंगे भी या नहीं बनाएंगे। अगर बाई चांस ये पॉइंट्स कोलिनियर हो तो ट्रायंगल फॉर्म नहीं करेंगे। ये ट्रायंगल तो मैंने एक रफ डायग्राम बनाया है, मुझे कंफर्म नहीं है कि ये पॉइंट्स ट्रायंगल बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। तो देखिए एक तरीका तो ये है, तीन मैंने साइड्स निकाली हैं, एक साइड है अंडर रूट फिफ्टी टू, एक साइड है अंडर रूट फिफ्टी और एक साइड है अंडर रूट टू। तो सबसे बड़ी साइड डेफिनेटली ये है, उससे छोटी ये और उससे छोटी ये है। तो सबसे बड़ी साइड का अगर मैं स्क्वायर करूं और फिर दोनों छोटी साइड का स्क्वायर कर दूं और ऐड करूँ तो मैंने देखूँगा कि वो थर्ड साइड के स्क्वायर के बराबर है। यानी देखिए अंडर रूट फिफ्टी टू का square fifty two, under root fifty का square fifty, under root two का स्क्वायर टू, तो fifty plus two fifty two. तो कहीं ना कहीं A square equals to B square plus C square मेरी पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई हो रही है। अगर ट्रायंगल की साइड्स पे पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई हो रही है तो that means वो ट्रायंगल तो है ही है, वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने डिसाइड किया कि ये ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, और बनेगा तो कौन सा बनेगा, राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा। अब अगर बाई चांस ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं बनता तो ये क्या है, तीनों साइड्स अलग अलग लेंथ की हैं, तो ये कौन सा ट्रायंगल होता, तो ये होता स्केलियन ट्रायंगल, जिसमें तीनों साइड्स अलग अलग होती हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल कोई दो साइड सेम होती हैं। तो फिर इस केस में कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, इस केस में क्या करते हैं अपन, सबसे दो छोटी साइड का सम करते और देखते कि क्या वो सम थर्ड साइड से बड़ा है या नहीं है। अगर बड़ा है तो ट्रायंगल बनेगा, अगर बड़ा नहीं है तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट फिफ्टी को डेसिमल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, अंडर रूट फिफ्टी टू को भी डेसिमल में कन्वर्ट करना पड़ेगा और अंडर रूट टू को भी। तो वैसे तो अंडर रूट निकालना क्लास एट्थ का टॉपिक है, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट में लॉन्ग डिवीजन, तो डिटेल में देखना है तो वहाँ पे देख सकते हैं। मैं यहाँ पे एक बार अंडर रूट निकालना रिकॉल करा देता हूँ। ऑल्दो अंडर रूट बहुत जगह यूज़ होता है, बहुत जगह काम आता है, बट एक कॉमन ऑब्जर्वेशन जो मेरा है कि बच्चों को, मोस्ट ऑफ द बच्चों को क्लास टेंथ तक भी लॉन्ग डिवीजन से अंडर रूट निकालना प्रॉपरली नहीं आता। तो मैं क्या करता हूँ, अंडर रूट फिफ्टी टू निकाल के बता देता हूँ आपको। तो देखिए फिफ्टी टू के बाद मैंने डेसिमल्स बनाए और फिर इस तरह से मैंने पेयरिंग कर दी। डिटेल वीडियो अगर आपको चाहिए तो आप क्लास एट का स्क्वायर स्क्वायर रूट टॉपिक में वहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे मैं लिखूँगा सेवन, क्यों? क्योंकि सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, तो यहाँ पे आ गया फोर्टी नाइन। अब fifty two minus forty nine कितना होगा, ये आएगा मेरे पास थ्री। अब क्योंकि मैं डेसिमल के बाद का पेयर नीचे लेके आ रहा हूँ तो यहाँ पे एक डेसिमल लगा दूंगा, सेवन का मैं डबल कर दूंगा और यहाँ पे एक डैश रहेगा, यहाँ पे मुझे कोई नंबर फिल करना है। तो जो नंबर मैं यहाँ पे फिल करूँगा, लेट सपोज वन फिल करूँगा तो वन से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है, तो ये मुझे मिलेगा वन फोर्टी वन। अगर मैं टू फिल करता हूँ तो मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगा, टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो मुझे मिलेगा टू एट्टी फोर। तो टू मेरी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है टू एट्टी फोर, तो यहाँ पे टू लिखा, इधर भी टू लिख दिया, तो इधर आ गया टू एट्टी फोर। अब इसको सब्ट्रैक्ट किया तो इसने मुझे दिया सिक्सटीन। अब नेक्स्ट पेयर नीचे आएगा डबल ज़ीरो, तो अब देखिए ये हो जाएगा वन फोर फोर टू।
जो लास्ट नंबर था उसका डबल कर दिया, टू का डबल फोर, और एक डैश यहाँ पे लगा दिया। अब यहाँ पे मुझे कुछ फिल करना है, तो देखिए मैं वन फिल कर सकता हूँ, तो वन यहाँ पे आ जाएगा, तो ये हो गया वन फोर फोर वन। तो इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो यहाँ पे कुछ रिमाइंडर आएगा। इस तरह से मैं आगे कंटिन्यू कर सकता हूँ, यहाँ पे डबल ज़ीरो और पेयर का बना सकता हूँ। बट क्योंकि मेरा आंसर टू डेसिमल तक आ चुका है तो इतना मेरे लिए सफिशिएंट है, तो सेवन पॉइंट टू वन इस तरह से आया। इस तरह से आप किसी भी नंबर का अंडर रूट निकाल सकते हैं। क्लियर है? तो अब मैंने क्या किया, जो भी मेरे अंडर रूट वाले नंबर्स थे उनको डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया। तो सेवन पॉइंट टू वन ये मेरी सबसे बड़ी साइड है, सेवन पॉइंट जीरो सेवन ये मेरी सेकंड नंबर की साइड है, वन पॉइंट फोर वन ये मेरी थर्ड नंबर की साइड है। तो दो सबसे छोटी साइड का अगर मैं सम करता हूँ तो मुझे मिलता है एट पॉइंट फोर एट, और ये डेफिनेटली थर्ड साइड से बड़ा है। दो साइड का सम अगर थर्ड साइड से बड़ा है that means मेरा ट्रायंगल फॉर्म होगा। तो इस तरह से मैं डिसाइड करता हूँ कि मेरा ट्रायंगल फॉर्म होगा कि नहीं होगा। बट यहाँ पे स्पेशल केस था क्योंकि डायरेक्ट पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई हो रही थी, और पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई हो रही है that means right angle triangle बन रहा है, और जब राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है तो ट्रायंगल तो बन ही रहा है इसका मतलब। ठीक है, तो ये था मेरा एग्जाम्पल नंबर वन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कंसेप्ट बेस पे, ठीक है, एंड मोस्ट नेग्लेक्टेड ऑल्सो, बच्चे जनरली ध्यान ही नहीं देते उस तरह से इस पर। अब देखिए एग्जाम्पल नंबर टू, मुझे चार पॉइंट्स दे रखे हैं। इन पॉइंट्स को मैं ए बी सी नाम देता हूँ। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट डी है। मुझे बताना है ये वर्टेक्सेस हैं स्क्वायर के। तो वर्टेक्स अगर स्क्वायर के हैं, इसका मतलब स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती हैं, यानी इन पॉइंट्स के बीच में अगर मैं डिस्टेंस निकालूंगा तो वो सारे डिस्टेंस इक्वल आने चाहिए। तो सबसे पहले मैं ए बी निकालता हूँ। ए बी में देखिए एक्स पार्ट से एक्स पार्ट सब्ट्रैक्ट किया, वाई पार्ट से वाई पार्ट सब्ट्रैक्ट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं one minus four, seven minus two, फिर इनका स्क्वायर कर दिया और कंप्लीट का अंडर रूट कर दिया। इसको सॉल्व किया तो मेरे पास आया अंडर रूट थर्टी फोर। तो ये मेरा ए बी निकल गया। अब मैं बी सी निकालूंगा तो देखिए बी का एक्स पार्ट सी के एक्स पार्ट को सब्ट्रैक्ट करेगा या उससे सब्ट्रैक्ट होगा। तो देखिए फोर माइनस माइनस वन होगा तो ये हो जाएगा four plus one. Y part से देखिए Y part two minus minus one तो ये हो जाएगा टू प्लस वन। तो देखिए फाइव का square twenty five, two plus one three, three का स्क्वायर नाइन, तो ये भी आया अंडर रूट थर्टी फोर। तो A B and B C ये दोनों साइड तो इक्वल आ गई। उसी तरीके से मैंने सी डी साइड भी निकाली, उसी तरीके से डी ए साइड भी निकाली। तो मैंने देखा कि मेरी चारों साइड इक्वल है। तो इसका मतलब एक क्वाड्रिलेटरल ऐसा है जिसमें चारों साइड इक्वल है। तो बच्चे जल्दबाजी क्या करते हैं कि हाँ चारों साइड इक्वल है तो स्क्वायर हो गया। नहीं, चारों साइड रोम्बस में भी इक्वल होती हैं, तो हो सकता है रोम्बस हो स्क्वायर ना हो, एम आई राइट।
तो स्क्वायर के लिए आपको कुछ और भी करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? स्क्वायर की एक और प्रॉपर्टी होती है, स्क्वायर के डायगनल्स इक्वल होते हैं, रोम्बस के डायगनल्स इक्वल नहीं होते। स्क्वायर एंड रोम्बस दोनों की सारी साइड्स इक्वल होती हैं, बट स्क्वायर के पास एडिशनल प्रॉपर्टी क्या है, उसके डायगनल्स भी इक्वल होते हैं। तो मैं डायगनल्स निकालूंगा। डायगनल्स मतलब ए सी। तो देखिए ए के एक्स पार्ट में से सी का एक्स पार्ट यानी वन माइनस माइनस वन, तो ये मुझे देगा वन प्लस वन। ए के वाई पार्ट में से सी का Y part seven minus minus one, तो ये मुझे देगा सेवन प्लस वन। तो इस तरह से ये आया अंडर रूट सिक्सटी। दूसरा मैंने बी डी डायगनल भी निकाला, ये भी आया अंडर रूट सिक्सटी। तो सारी साइड्स इक्वल हैं, डायगनल्स भी इक्वल हैं, तो अब मैं कह सकता हूँ कि ये एक स्क्वायर है। ओके, अब देखिए example number 3, show that the arrangement of desk in classroom, Ashima, Bharti and Camilla are selected at A, B and C respectively. Do you think they are seated in a line? Give reason for your answer. तो देखिए ये तीन फ्रेंड्स हैं, एक क्लासरूम में इस तरह से इनकी सिटिंग अरेंजमेंट है। तो आपको बताना है कि क्या ये एक स्ट्रेट लाइन में है। तो मैं जब इन सब पॉइंट्स को ज्वाइन करता हूँ तो मैं देखता हूँ ये एक स्ट्रेट लाइन में है, बट ये मैं जस्टिफाई या प्रूफ कैसे करूँ? देखिए एक चीज़ बताइए मुझे, अगर ए से बी का डिस्टेंस मैं निकालता हूँ और उसके बाद बी से सी का मैं डिस्टेंस निकालता हूँ और उन दोनों डिस्टेंस को अगर मैं ऐड कर दूँ तो वो क्या ए सी का डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा? और अगर ऐसा होगा that means तीनों पॉइंट एक स्ट्रेट लाइन में है। तीन पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन पे हैं, क्यों? क्योंकि ये ट्रायंगल फॉर्म नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे जो दो छोटी साइड्स हैं उनका जब मैंने सम किया तो वो थर्ड साइड से ज़्यादा नहीं हुआ, उसके बराबर हुआ। एग्जाम्पल 1 में अपन ने यही कंसेप्ट डिस्कस किया था, वहाँ पे भी अपने पास तीन पॉइंट थे, यहाँ पे भी अपने पास तीन पॉइंट है। तो ये तीन पॉइंट ट्रायंगल बनाएंगे कि एक स्ट्रेट लाइन पे लाई करेंगे, ये कैसे डिसाइड हो? इसमें क्या होगा कि दो जो छोटी साइड्स हैं उनको लूँगा, उनका सम करूँगा, अगर उनका सम थर्ड साइड से बड़ा आ जाता है तो वो ट्रायंगल बनेगा, और अगर वो थर्ड साइड के बराबर है that means वो तीनों पॉइंट एक स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहे हैं। तो मुझे क्या करना है, मुझे A B, B C and A C निकालना है। कंसेप्ट समझ में आ गया? तो देखिए मैंने A B, B C and A C निकाला। Under root eighteen, under root eighteen का मतलब है नाइन इंटू टू, तो नाइन बाहर आ जाएगा, तो नाइन का अंडर रूट थ्री, तो ये हो गया three root two. Eight, eight होता है फोर इंटू टू, तो फोर का अंडर रूट टू, तो ये हो गया टू रूट टू, और इसी तरह से ये फाइव रूट टू। तो दो छोटी वाली साइड्स कौन सी हैं, ये हैं। तो three root two plus two root two कितना होता है, फाइव रूट टू होता है। तो दो साइड का सम थर्ड साइड से बड़ा नहीं है, that means triangle नहीं बनेगा, और ट्रायंगल नहीं बनेगा मतलब तीनों पॉइंट एक स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो therefore they are seated in a line. Okay, example number 4 देखिए, आपको एक्स एंड वाई में एक रिलेशन देना है, एक्स एंड वाई की वैल्यू नहीं निकालनी है, एक्स एंड वाई में एक रिलेशन देना है। क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। Such that the point x and y is equidistance from 7135। इन दो पॉइंट से इक्विडिस्टेंस पे है मेरा एक्स एंड वाई। तो देखिए कैसे निकालेंगे रिलेशन। एक्स एंड वाई अगर इन दोनों पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे है तो मैं एक्स एंड वाई का डिस्टेंस पहले इससे निकाल लूँगा सेवन वन से, एंड फिर एक्स एंड वाई का डिस्टेंस इससे निकाल लूँगा। और क्योंकि एक्स एंड वाई इन दोनों पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे है तो उन दोनों डिस्टेंस को इक्वल रख दूंगा। Am I right? तो देखिए x minus seven x part से x part, y minus one y part से वाई पार्ट। देखिए एक्स माइनस सेवन इसका स्क्वायर प्लस वाई माइनस वन इसका स्क्वायर, और डिस्टेंस के लिए क्या कर सकते हैं, अंडर रूट लगा सकते हैं। अब अपन डिस्टेंस निकालेंगे three five and x y में। तो देखिए एक्स पार्ट से एक्स पार्ट, वाई पार्ट से y part, x minus three y minus. But distance formula जो अपन ने पढ़ा था वहाँ पे तो अंडर रूट भी होता था, एम आई राइट? तो ऐसा कुछ होना चाहिए था। फर्स्ट स्टेप में आप इस तरह से लिख सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में जब आप क्या करेंगे, एक लाइन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, स्क्वेयरिंग बोथ द साइड. और जब आप स्क्वेयरिंग बोथ द साइड करेंगे तो ये दोनों अंडर रूट हट जाएंगे, तो आपके पास ये इक्वेशन आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दीजिए, इधर भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगेगा, इधर भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगेगा, इधर भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगेगा। तो ये इक्वेशन और इधर ये इक्वेशन। अब देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर उड़ जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर उड़ जाएगा, और बाकी जो भी पार्ट बचेगा आप उसको सॉल्व कर लीजिए, तो आपके पास ये आएगा, ये है रिलेशन। यहाँ पे मैंने एक्स एंड वाई की रिलेशन निकाला है, उनकी वैल्यूज़ नहीं निकाली है। यानी एक्स वाई से टू ज़्यादा है, क्योंकि एक्स माइनस वाई मुझे क्या दे रहा है, टू दे रहा है। तो अगर एक्स फोर है तो वाई टू होगा, एक्स फाइव है तो वाई थ्री होगा, एक्स सेवन है तो वाई फाइव होगा, यानी एक्स माइनस वाई आपको हमेशा टू देगा। तो एक्स एंड वाई का ये रिलेशन है, एक्स एंड वाई की वैल्यूज़ मुझे नहीं पता। अब एक्स एंड वाई की वैल्यू मुझे क्यों नहीं पता या फिर मैं क्यों नहीं निकाल पा रहा, क्योंकि कोई पर्टिकुलर सिंगल पॉइंट ऐसा नहीं होगा जो इन दो पॉइंट से इक्विडिस्टेंस पे हो। लेट्स सपोज देखिए यहाँ पे ये मेरा पॉइंट है थ्री कॉमा फाइव, ये है सेवन कॉमा वन। इन दो पॉइंट्स को मैं ज्वाइन करता हूँ, ए बी को मैंने ज्वाइन किया। अब इस ए बी का मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाता हूँ, ठीक है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाते थे कंस्ट्रक्शन में, अगर किसी को याद हो तो पॉइंट बी पे रखते थे, एक आर्क इधर बनाते थे, एक आर्क इधर बनाते थे, फिर पॉइंट ए पे रखते थे कंपास, एक आर्क इधर, एक आर्क इधर, फिर इन दोनों को ज्वाइन करते थे तो वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बन जाता था। तो इस तरह से मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाता हूँ। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या है, वो उस लाइन के सेंटर से पास होगी और 90 डिग्री पे पास होगी। सेंटर से पास होगी यानी ए बी का सेंटर पॉइंट ये है, ठीक है। तो ये पॉइंट बी एंड ए दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे है क्योंकि सेंटर पे है। तो आप एक चीज़ देखिए, इस लाइन के ऊपर आप कोई भी पॉइंट ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है, वो सारे पॉइंट ए बी से इक्वल डिस्टेंस पे होंगे। और ये चीज़ आप प्रूव भी कर सकते हैं। कैसे? ट्रायंगल वन और ट्रायंगल टू, इनको आप कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दीजिए तो आपका काम हो जाएगा। तो इस तरह से आप रैंडमली कोई भी पॉइंट बना लीजिए इस लाइन पे, वो सारे ए एंड बी से इक्वल डिस्टेंस पे होंगे। इसलिए मैं एक्स एंड वाई की कोई पर्टिकुलर वैल्यू नहीं निकाल सकता। क्यों? क्योंकि there are infinite solution for this, इसलिए मैंने इसका रिलेशन निकाला है, समझ में? तो इस लाइन पे लाई करने वाले सारे पॉइंट्स ए एंड बी से इक्वल डिस्टेंस पे होंगे। तो ये कंसेप्ट है इस क्वेश्चन का। अब एग्जाम्पल नंबर फाइव देखिए। Find a point on y axis which is equidistance from point six comma five and minus four comma three. Y axis पे अगर कोई पॉइंट होगा तो देखिए ये तो मेरी एक्स एक्सेस होती है, ये मेरी वाई एक्सेस होती है। एक्स एक्सेस पे कोई भी पॉइंट होता है वहाँ पे वाई पार्ट हमेशा जीरो होता है। कैसे? One comma zero, two comma zero, three comma zero, four comma zero, ऐसे होते हैं सारे पॉइंट्स एक्स एक्सेस पे। वाई एक्सेस पे जो भी पॉइंट होता है वहाँ पे एक्स पार्ट हमेशा जीरो होता है। तो पॉइंट्स कैसे होते हैं? Zero comma one, zero comma two, zero comma three, zero comma four, like this. तो मुझे वाई एक्सेस पे एक पॉइंट निकालना है जो कि इन दो पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे है। तो मैं पॉइंट को अज्यूम करता हूँ जीरो कॉमा वाई। तो लेट सपोज वो पॉइंट यहाँ पे कहीं पे है, जीरो कॉमा वाई। अब ये पॉइंट इक्वल डिस्टेंस पे है ए एंड बी से, तो मैं इस पॉइंट का ए से एंड बी से डिस्टेंस निकालूंगा और फिर उसको इक्वल रख दूंगा। एम आई राइट? तो देखिए सबसे पहले ए से निकालते हैं, तो एक्स पार्ट से एक्स पार्ट सब्ट्रैक्ट होगा, वाई पार्ट से वाई पार्ट सब्ट्रैक्ट होगा। तो six minus zero and five minus y, इनका होल स्क्वायर। और क्योंकि डिस्टेंस है तो अंडर रूट भी होना चाहिए, तो अंडर रूट लगा देते हैं एक बार एक्सप्लेन करने के लिए। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस पॉइंट का बी पॉइंट से डिस्टेंस निकाल रहा हूँ, तो एक्स पार्ट से X part and Y part से Y part, three minus Y whole square whole square, और फिर इस तरह से अंडर रूट भी होगा। बट क्योंकि दोनों तरफ अंडर रूट है और नेक्स्ट स्टेप में जब मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड करूँगा तो ये अंडर रूट अपने आप हट जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे इक्वेशन में अंडर रूट लगाया ही नहीं इन्होंने, एक स्टेप स्किप कर दिया बेसिकली। अब देखिए सिक्स माइनस जीरो तो सिक्स ही होगा, तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। यहाँ पे मैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाऊंगा। ये देखिए माइनस फोर माइनस जीरो, ये क्या होगा माइनस फोर, तो माइनस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन, और इधर लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ये इक्वेशन बन गई मेरे पास। यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा स्ट्रेट फॉरवर्ड। अब इस पूरी इक्वेशन में वाई के अलावा कोई वेरिएबल नहीं है, तो इस इक्वेशन को सॉल्व करूँगा तो मेरे पास वाई की वैल्यू आ जाएगी। वाई की वैल्यू क्या आई, नाइन। तो मेरा पॉइंट क्या हो गया, मेरा पॉइंट हो गया जीरो कॉमा नाइन। अब ऊपर वाले क्वेश्चन और नीचे वाले क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है? ऊपर वाले क्वेश्चन में भी मैंने एक पॉइंट निकाला था जो दो पर्टिकुलर पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे था, बट वहाँ पे मैंने रिलेशन निकाला, मैं पॉइंट नहीं निकाल पाया चाह के भी।
यहाँ पे मैं एग्जैक्ट पॉइंट निकाल पाया। क्यों निकाल पाया? इसलिए निकाल पाया क्योंकि एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास कि वो पॉइंट वाई एक्सेस पे लाई कर रहा है, यानी इनडायरेक्टली उसका मुझे एक्स कोऑर्डिनेट दे दिया गया। ठीक है, ये ज़ीरो इनडायरेक्टली बता दिया गया कि एक्स कोऑर्डिनेट ये है, तो मुझे सिर्फ वाई पार्ट निकालना था, इसलिए मैं वो पर्टिकुलर पॉइंट निकाल पाया। और ऊपर पर्टिकुलर पॉइंट इसलिए नहीं निकाल पाया क्योंकि ऐसा कोई रिलेशन या ऐसा कोई हिंट मेरे पास था ही नहीं, इसलिए सिर्फ रिलेशन निकाल के काम चलाना पड़ा। तो अब अगर आपके पास पॉइंट आ गया है, पॉइंट क्या होगा आपका जीरो कॉमा नाइन, क्योंकि वाई की वैल्यू क्या है नाइन। तो अब आप जीरो कॉमा नाइन का इन दोनों पॉइंट से डिस्टेंस निकाल के ये चेक भी कर सकते हैं, क्रॉस वेरीफाई कि क्या आपका आंसर सही है कि नहीं है। क्लियर है? तो ये था इंट्रोडक्शन पार्ट फर्स्ट एक्सरसाइज का। ये चैप्टर बहुत ईजी है, जस्ट फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है। अगर एक बार कंसेप्ट आपने ढंग से पिक कर लिया, फॉर्मूले को ढंग से समझ लिया, उसके पीछे के कंसेप्ट जो जो अपन ने अभी डिस्कस किए हैं और जो जो अपन आगे एक्सरसाइज में डिस्कस करेंगे, तो उसके बाद ये चैप्टर एकदम चुटकियों का खेल रहेगा आप लोगों के लिए। बट बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे करते हैं कि यार ईजी है हो जाएगा, एक बार भी खुद अपने हाथ से पेन से सॉल्व करना तक ज़रूरी नहीं समझते, और एक ईजी चैप्टर में भी वो मार्क्स लूज करते हैं। ठीक है, तो प्लीज़ ये मिस्टेक मत कीजिएगा। Make sure every question including examples आप अपने हाथ से पूरा कंप्लीट सॉल्व करें। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में we will start exercise. और कहीं पे भी कुछ इश्यू आता है या इस वाले इंट्रोडक्शन पार्ट में कुछ रह गया है तो आगे वाले पार्ट में वो हो सकता है वो क्लियर हो जाए, और फिर भी अगर नहीं होता है तो please let us know, we can discuss it one to one. Okay, see you in the next video.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.